नमस्कार मैं हूँ प्रशांत भारद्वाज और आप देख रहे हैं न्यूश्रूम पोस्ट नसरुल्ला के सोशल मीडिया वाले प्यार के चक्कर में पाकिस्तान गई अंजू को क्या अब अपनी गलती पर पस्तावा हो रहा है या अब वो कोई नया पैतरा चल रही है ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पहले तो नसरुला से निकाह करने के बाद उसने अपना धर्म बदल लिया अपनी पहचान बदल ली पाकिस्तान सरकार उसका वीजा एक्स्टेंड करने जा रही है ऐसी भी तमाम खबरें चल रही थी लेकिन कुछ समय पहले तक काफी खुश नजर आ रही अंजू को अचानक से अपनी गल्ती पर कथित रूप से पस्तावा होने लगा है एक इंटर्व्यू में उसने कहा कि उससे जल्दबाजी में मिस्टेक हो गई उसने सोचा तो कुछ और था लेकिन कुछ और हो गया अंजू को अब अपने बच्चों की भी याद आ रही है उसने कहा कि यहां मुझे लेकर सब पॉजिटिव हैं यहां में जिस प्लानिंग से आई थी कुछ सोचा था लेकिन हो कुछ और गया जल्दबाजी में कुछ न कुछ मिस्टेक हो गई यहां पर यहां पर जो कुछ भी हुआ है उसकी वज़े से भारत में मेरी फैमली को बहुत जलील किया गया है इस वज़े से मैं बहुत दुखी हूँ बच्चों के मन में मेरे लिए क्या इमेज बनी होगी इसलिए मैं यह चाहती हूँ कि मैं वहाँ जाऊँ मैं सब कुछ फेस करना चाहती हूँ मेरे पास सभी सवालों के जवाब है बीते महीने अंजू अचानक से पाकिस्तान चली गई थी उसने अपने परिवार और यहां तक के पती अरविंद को भी नहीं बताया था जब वो पाकिस्तान पहुँच गई तब उसने वहां से अरविंद को फॉन किया और सच्चाई बताई जिसके बाद सभी हैरान रह गए थे बाद में नसरुल्ला और अंजू का वेडिंग शूट का एक वीडियो भी सामने आया जिसमें वो पाकिस्तान की वादियों में फोटो शूट करवाते देखी गई थी शुरुआत में तो उसने दावा किया कि नसरुल्ला से उसने निकाह नहीं किया है लेकिन स्थानिय मीडिया और अन्य लोगों ने साफ कर दिया कि दौनों का निकाह हो चुका है और यहां तक कि अंजू ने अपना धरम परिवर्तन भी कर लिया है तो आपको क्या लगता है कि अंजू को वाकई में कोई पाकिस्तान जाने पर पस्तावा वास्तव में हुआ है या उसका कोई ये सोचा समझा नया पैतरा है हमें कमेंट करके आप जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर दें और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जरूर कर लें फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए दीजे इजाज़त नमस्कार